Welcome है आप सबका आपकी अपनी YouTube channel entire educationist पर। डियर स्टूडेंट्स, ये इंपॉर्टेंट वीडियो है BG 5th semester batch 2019 regular batch and other backlog candidates के लिए। सो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें और अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अभी तक अगर आपने हमारे Whatsapp Group को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहां से जाके आप Whatsapp Group को ज्वाइन करें, जहां से आपको एजुकेशनल कंटेंट और बाकी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आखिरी बार आपसे एक इंपॉर्टेंट बात शेयर करना चाहता हूं जो मैंने पिछले कई वीडियोस में आपको बताया, क्योंकि कल से हम वीडियोस अपलोड करेंगे। एक सेपरेट चैनल हमने स्टार्ट की थी। काफ़ी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम है कि वो अपनी स्टडी के साथ अपनी इनकम भी जनरेट करना चाहते हैं, लेकिन कई वेज है जो स्टूडेंट्स को नहीं पता है। इसके रिलेटेड हमने एक सेपरेट चैनल स्टार्ट की है एंटायर जॉब्स के नाम से। कई वीडियोस में मैंने आपको बताया, आप जाके उसको सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखें ताकि आप वीडियोस देख सके और अपनी पढ़ाई के साथ साथ अपनी एक इनकम भी जनरेट कर सकते हैं। सो इस वीडियो में मैं आपसे एक और बार आखिरी बार कहूंगा कि उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां से जाके आप ज़रूर उसको चेकआउट करें, क्योंकि कल से हम उस चैनल पे वीडियोस अपलोड करेंगे। सो अब बात करते हैं, कुछ टाइम पहले मैंने एक पोस्ट Whatsapp ग्रुप्स में शेयर किया था, evaluation stats of BG 5th semester. पहले काफ़ी स्टूडेंट्स मुझे मैसेजेस कर रहे थे, कमेंट्स में भी लिख रहे थे कि BG 5th semester का रिजल्ट कब आएगा। तो इसी का आंसर मैंने उस पोस्ट में दिया। अगर आपने पोस्ट पूरा पढ़ा होता तो आपको कंफ्यूजन नहीं हुआ होता कि वो इवैल्यूएशन स्टेट्स नहीं है, बल्कि उसमें मैंने सारी डिटेल्स जो भी स्टूडेंट्स ने पूछा था वो मैंने उसमें मेंशन किया है। और इस चीज़ से मुझे भी लगा मैक्सिमम स्टूडेंट्स एग्जाम में इसी वजह से फेल होते हैं, क्योंकि क्वेश्चन को पढ़े बगैर, समझे बगैर वो आंसर कर देते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप होगा तो समझने के बगैर ही टिक कर देते हैं। जिस तरह मैंने अभी देखा, मैंने बस पोस्ट डाला, पढ़ने के बगैर ही स्टूडेंट्स ने मैसेजेस की, कॉल्स की कि ये इवैल्यूएशन स्टेटस नहीं है। अगर आपने पढ़ा होता पूरा पोस्ट तो ज़रूर आप उसको समझते और आपके अंदर कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होता। यही वजह है मैक्सिमम टाइम स्टूडेंट्स के अंदर कंफ्यूजन पैदा होते हैं, क्योंकि वो अच्छे से चीज़ को नहीं देखते, ना ही समझते हैं, ऊपर ऊपर से देखते हैं, पढ़ते हैं, जिस वजह से कंफ्यूजन क्रिएट होता है। सो वो इवैल्यूएशन स्टेट्स नहीं है। ज़रूर जाके आप उस पोस्ट को दोबारा से रीड करें। दोबारा से रीड करने के बाद आपको खुद समझ आएगा वो पोस्ट मैंने किस लिए शेयर किया था। सो I hope कि वीडियो आपके लिए यूजफुल साबित हो। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। Till then take care.